जय हिंद student, welcome back to your own channel sir Tarun Rupani. और आप मेरे पीछे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं एक खूबसूरत सी कैट। हाँ, आज की ये जो पोम है वो है skimbleshanks the railway cat. ये एक अम्यूजिंग बट एक एब्सर्ड पोएम है, मतलब ये रियल नहीं हो सकती है, ऐसी पोएम है। और ये T S Eliot, Thomas Stearns Eliot, एक महान पोएट हैं जिन्होंने बहुत सारी पोएम्स कैट पर लिखी है। हाँ, ये खुद भी एक कैट एंथुसियास्ट थे, इनके पास खुद में बहुत सारी बिल्लियां थी। वैसे तो ये इनका बर्थ हुआ था मिसूरी में, जो कि यूएस में है, पर ये शिफ्ट हो गए यूके में, लंदन में, और वहीं के रह गए। वहां पे इन्होंने बहुत सारी बिल्लियां पाली जिनके इन्होंने बहुत सारे विम्सिकल नेम दिए, अम्यूजिंग नेम दिए, और उन पर ही बहुत सारी पोएम्स लिखी, जैसे मैकेविटी द मिस्ट्री कैट। ये पोएम भी एक एंथ्रोपोमॉर्फिज्म पर बेस्ड है, मतलब एक ऐसा करेक्टर, एक ऐसा इमोशन या इंटेलिजेंस जो इंसानों में होता है बट उसको किसी दूसरे ऑब्जेक्ट में दे दिया गया है। मतलब इंसान जैसे इमोशंस, करेक्टर और बिहेवियर एक कैट के ऊपर दिया गया है, इसीलिए ये एक एंथ्रोपोमॉर्फिज्म पर बनी पोयम है। ये पोयम एक स्पीकर जो कि एक रेलवे में बैठा पैसेंजर द्वारा बताई गई है। So the speaker of the poem is a passenger in the railway, in the train. तो क्या है ये पोयम, आइए समझते हैं लाइन बाय लाइन, एक ही शॉट में पूरी पोयम सिंपल लैंग्वेज में। इससे सिंपल आपको ये पोयम कहीं नहीं मिलने वाली है। तो स्किम्बल शैंक्स एक सुपर ह्यूमन कह सकते हैं, एक है ये कैट। सुपर ह्यूमन इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये एक सुपरवाइजर की तरह है, एक बिग ब्रदर की तरह है, ये एक ओमनी प्रेजेंट, ओमनीपोटेंट कैट है, मतलब सब जगह पाई जाती है, सर्वशक्तिशाली है, सब पर नजर रखती है। इमेजिन करिए कि एक एग्जांपल देता हूं कि आप एक पिकनिक पे, एक टूर पे जा रहे हैं और टूर में आपके साथ आपके स्कूल का एक बहुत ही स्ट्रिक्ट टीचर जा रहा है जिसके सामने आप मस्ती मजाक नहीं कर सकते हैं, पर वो टीचर ये मेक श्योर करता है कि आपका टूर बहुत प्लेजेंट हो, आपको किसी चीज की कोई दिक्कत ना हो, ना खाने पीने की दिक्कत हो, ना सोने की, ना आराम करने की दिक्कत हो, पर उसके आगे कोई बदमाशी, कोई बदतमीजी, कोई हिलेरिटी नहीं चलेगी। हाँ, ऐसा ही कुछ रोल है स्किम्बल शैंक्स का। इसके बिना तो ट्रेन चल ही नहीं सकती है। आइए समझते हैं लाइन बाय लाइन ये पूरी पोएम। तो ये पोएम रियल नहीं हो सकती, ध्यान दीजिएगा। ये एक अम्यूजिंग पोएम है, लॉजिकल जरूर है, बट आपको कहीं ना कहीं ये विश्वास दिला देगी कि ऐसा कोई व्यक्ति भी हो सकता है क्या जो सब कुछ कंट्रोल करता है, सारी कह सकते हैं ट्रेन उसके अंडर में है, चाहे वो स्टेशन मास्टर ही क्यों ना हो, ट्रेन के ड्राइवर ही क्यों ना हो, पोर्टर्स ही क्यों ना हो, हर कुछ उसके पूरे कंट्रोल में है। आइए स्टार्ट करते हैं line by line. There is a whisper down the line at 11:39 when the night mail's ready to depart. तो ये एक मेल ट्रेन है, पैसेंजर और मेल्स को, गुड्स को ले जाने वाली ट्रेन है, नॉर्थ की तरफ जाने वाली ये ट्रेन है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में मतलब ऊंचे वाले स्टेशन पे जाने वाली ट्रेन है। और इस ट्रेन को इंतजार है चलने का, क्योंकि ट्रेन को जो चलाने वाला व्यक्ति है, जिसके सिग्नल से ट्रेन चलने वाली है, वो है Skimbleshanks, the main character of the poem. तो स्किम्बल शैंक्स मौजूद नहीं है और सब लोग बातें कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो पोर्टर हो, चाहे वो स्टेशन मास्टर की डॉटर हो, चाहे पैसेंजर्स हो, कि कहां गया ये स्किम्बल शैंक। और रात के ग्यारह बजकर थर्टी नाइन मिनट्स हो रहे हैं और ट्रेन को निकलने का टाइम है। ट्रेन 11:42 पे छूटने वाली है और कहीं पर भी सिग्नल देने के लिए, ट्रेन को छूटने के लिए, स्टेशन छूटने के लिए जो सिग्नल चाहिए, ग्रीन सिग्नल चाहिए, वो देने के लिए स्किम्बल शैंक्स नहीं है। सब वेट कर रहे हैं और तब तक क्या होगा? Saying Skimbleshanks, where is the Skimble? Has he gone to hunt the thimble? ये एक तरह का राइमिंग बनाया गया है, स्किम्बल और थिम्बल। तो मजाक में कहा जा रहा है, प्लेफुली कहा जा रहा है कि क्या स्किम्बल कोई थिम्बल खोजने चला गया है क्या? वैसे थिम्बल एक तरह का डिवाइस होता है, मेटल या प्लास्टिक का एक ऑब्जेक्ट होता है जो थंब या फिंगर्स के ऊपर पहना जा सकता है, जिसके बाद सुई करना, सिलाई करना, स्विंग करना, है ना, स्टिचिंग करना इजी हो जाता है। बहुत सारे लोग उसको यूज करते हैं गिटार या पियानो प्ले करने में भी। तो क्या ये स्किम्बल थिम्बल को खोजने चला गया? मजाक के रूप में कह रहे हैं, प्लेफुली कहा जा रहा है। और we must find him और the train can't start. इससे ये पता चलता है कि इस व्यक्ति का, हाँ मैंने कहा था ये जो कैट है वो व्यक्ति के फीचर्स, कैरेक्टर्स होल्ड करती है, क्वालिटीज होल्ड करती है। तो ये कैट, ये कैट को खोजना जरूरी है क्योंकि इसके बिना ट्रेन आगे नहीं चल सकती। See the importance of the Skimbleshank. All guards and all the porters and the station master's daughter, they are searching high and low. तो हर जगह खुजाई हो रही है, हर जगह सर्च हो रहा है। अब वो चाहे कूली हो, चाहे ट्रेन के गार्ड्स हो, चाहे इवन स्टेशन मास्टर की बिटिया भी क्यों ना हो, सब कुछ खो, सब लोग खोज रहे हैं किसको? स्किम्बल शैंक्स को।
और saying Skimble where is the Skimble unless for unless he is nimble, क्योंकि सबको वेट है स्किम्बल का कि वो निम्बल हो जाए। निम्बल वैसे होता है एजाइल होना, एजाइल मतलब quick and fast in movement, तो निम्बल मतलब एजाइल। तो स्किम्बल के निम्बल होने का, देखिए मैचिंग वर्ड बना रहे हैं, राइमिंग वर्ड बना रहे हैं, तो स्किम्बल के निम्बल होने का वो लोग वेट कर रहे हैं ताकि जल्दी से वो आए और ट्रेन को क्या करे, सिग्नल दे दे कि ट्रेन शुरू हो जाए। Then the night mail just can't go. तो ये पैराग्राफ यहां तक तो यही बताता है कि स्किम्बल के बिना कोई भी ट्रेन जो है, ये ट्रेन जो है चल नहीं सकती स्टेशन से। और ठीक 11:42 पर, ठीक 11:42 पे then the signals duly nearly due, और जब सिग्नल का टाइम पूरा हो चुका है, and the passengers are frantic to a man, सारे पैसेंजर्स फ्रेंटिक है, फ्रेंटिक मतलब क्रेजी, सब परेशान है, खोज रहे हैं, इधर उधर सर्च कर रहे हैं, किसको खोज रहे हैं, स्किम्बल शैंक्स को खोज रहे हैं। ग्यारह बजकर बयालीस minute, then the Skimble will appear, और स्किम्बल एज अ हीरो अपीयर कर जाएगा जब सब लोग खोज रहे होंगे उसके, और अपीयर करेगा and he will saunter to the rear. Saunter मतलब होता है वॉक केयरलेसली, ऐसे चलना जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। तो हीरो की तरह एंट्री होती है किसकी, स्किम्बल शैंक्स की होती है, और वो सॉन्टर करता हुआ मतलब केयरलेसली, बिना हड़बड़ाहट में, एकदम स्लो मूवमेंट से क्या करता है, पीछे से निकलता हुआ आता है ट्रेन से। He has been busy in the luggage van, क्योंकि स्किम्बल शैंक्स उस समय भी काम कर रहा था लगेज वैन में, जहां पर एक वैन है, गाड़ी का एक हिस्सा है जहां पर लगेज रखे होते पैसेंजर्स के, वहां वो बिजी था, बैग सेट करवा रहा था। तो हर जगह आप देखेंगे पूरी पोएम में हर जगह स्किम्बल शैंक्स मौजूद होगा, हर हर पैराग्राफ में आपको कहीं ना कहीं उसका नाम आएगा। He gives one flash, he gives one flash of his glass green eye and the signal goes all clear. मैंने कहा था स्किम्बल शैंक्स सबसे मेन कैरेक्टर है इस पूरी पूरी पोम का, और उसके ही आंखों की ग्रीन, आपको याद होगा बिल्ली की आंखें ग्रीन होती है, कभी आपने बिल्ली की आंखों में टॉर्च लाइट मारी है क्या? कभी लगा के देखिएगा, या रात के अंधेरे में देखिएगा, आप डर जाएंगे, क्योंकि इसकी आंखें ग्रीन होती है, शाइन करती रहती है। तो वो ग्रीन ग्रीन सिग्नल से भी रिप्रेजेंट कर रहा है। उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक ग्लास ग्रीन कलर की आंखें हैं जो कि बताती हैं कि अब सिग्नल क्लियर है और ट्रेन को चल देना चाहिए, क्योंकि आपको मालूम ही है green is the signal for movement. तो हरी बत्ती का सिग्नल दे दिया and the signal goes all clear और ट्रेन चल पड़ती है। We are off at last for the northern part of the northern hemisphere.
तो ये ट्रेन अपने डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ जाती है जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। हाँ, जो भी प्लेस इक्वेटर के ऊपर होती है उसे कहते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। हालांकि पर्टिकुलर प्लेस का नाम नहीं बताया गया, उस पर्टिकुलर शहर का नाम नहीं बताया गया जहां ये ट्रेन जा रही है। You may say that by and large it is Skimble who is in charge of the sleeping car express. तो इस पूरी गाड़ी का, इस स्लीपिंग कार एक्सप्रेस का कौन इंचार्ज है? सर्वे सर्वा कौन है? सर्वे सर्वा, the omnipresence, the omnipotent person is the Skimble. Skimbleshanks इस पूरी ट्रेन का इंचार्ज है, चाहे वो ड्राइवर्स हो, चाहे वो गार्ड्स हो और बैगमैन हो, जो भी हो, जो भी कार्ड्स खेल रहे होते हैं, है ना, प्लेइंग कार्ड्स मतलब समय ताश के पत्ते खेल रहे हैं। He will supervise them all more और लेस। इसका मतलब है हर कोई, हर व्यक्ति, हर चीज किसके द्वारा गवर्न होने वाली है इस पूरी ट्रेन में? स्किम्बल शैंक द्वारा। ये एक तरह का ये कंट्रोलर है। Down the corridor he paces and examines all the faces of the travelers in the first and the third. अब ट्रेन चल चुकी है तो क्या ये जाके सो जाता है स्किम्बल शैंक्स? जी नहीं, ये ट्रेन में भी पेट्रोलिंग करता रहता है। पेट्रोल मतलब होता है चलकर जाना और आना, ताकि सब पे नजर रखी जा सके। तो ये पूरे समय जो ट्रेन में फर्स्ट क्लास या थर्ड क्लास के कंपार्टमेंट्स होते हैं, आप तो जानते ही हैं, इन कंपार्टमेंट्स में हर एक पैसेंजर पर नजर रखा रखता है, देखता रहता है। क्या देखता है? देखिए, उन पे कंट्रोल करने के लिए he establishes control by a regular patrol, अर्थात regular up and down walk करता रहता है, जैसे पुलिस पेट्रोल करती है, है ना। And he and he had known now at once if anything occurred. अगर कुछ भी होता है ट्रेन में, कुछ भी होगा, जरा सा भी कुछ होगा ट्रेन में इंसिडेंट, सबसे पहले किसको पता चलेगा? स्किम्बल शैंक्स को, क्योंकि वो हमेशा मूवमेंट पे रहता है, हर समय मूव करता रहता है। कुछ भी गड़बड़ होगी सबसे पहले स्किम्बल शैंक्स को पता चलेगा। He will watch you without winking and he sees what you are thinking. देखिए, विंकिंग, थिंकिंग, तो यहां पर स्किम्बल शैंक एक ऐसा व्यक्ति है जो आपको हर वक्त देखता रहता है, और वो भी बिना विंक किए, बिना विंक मतलब बिना पलक झपकाए, और वो ये भी जान लेता है कि आप क्या सोच रहे हैं। सोचिए कितना सुपर ह्यूमन क्वालिटी है इसके अंदर। And it is certain that he doesn't approve of hilarity and riot. मतलब जब ये चल रहा होगा, पेट्रोलिंग कर रहा होगा, तो आप इसके अगल बगल बदतमीजी या ओवर ओवर जैसे कहते हैं ना जॉय नहीं दिखा सकते। राइट करना मतलब दंगे होता है, हिलैरिटी मतलब होता है बहुत ज्यादा expression of joy and merriment होना, बहुत ज्यादा हा हा ही ही, नहीं नहीं नहीं, इसके सामने आप, क्योंकि लोग इससे डरते भी हैं और इसकी रिस्पेक्ट भी करते हैं। People fear and respect both of this Skimbleshanks. So कोई भी हिलैरिटी इसको बर्दाश्त नहीं है, राइट करना, जोर जोर से हा हा ही ही करना, no no no. So the folk are quiet. तो सारे जो ट्रेन के बैठे पैसेंजर्स हैं इसके सामने क्वाइट रहते हैं। They behave very decently in the presence of the Skimbleshanks, क्योंकि उसे पसंद नहीं है। When Skimble is about and on the move, जब वहां स्किम्बल है तो वहां पर शांति है, ऑर्डर है, कोई केओस उसे पसंद नहीं है। बहुत ही डिसिप्लिन्ड वाला व्यक्ति है स्किम्बल। आइए, मैंने कहा व्यक्ति है। You can play no pranks with Skimbleshanks, he is a cat that can not be ignored. मतलब जब वो वहां पर है आप उसे इग्नोर नहीं कर सकते हैं, you have to take care. आप अलर्ट हो जाएंगे जब वो आपके बगल से गुजरेगा। कौन? स्किम्बल शैंक। और मजाक करना, मजाक करने को तो आप हिम्मत ही मत करिएगा, उसके पर आप प्रैंक नहीं खेल सकते हैं क्योंकि वो बर्दाश्त नहीं करेगा। बहुत ही स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन है। So nothing goes wrong on the Northern Mail when Skimbleshanks is abroad. मतलब जब तक इस ट्रेन में स्किम्बल शैंक है तो इस ट्रेन में कुछ भी गड़बड़ नहीं हो सकता, कोई भी परेशानी आपको नहीं आएगी, क्योंकि ये वहां पे मौजूद रहता है ऑर्डर और डिसिप्लिन लाने के लिए। हर कुछ वहां पे स्मूथली चलता है स्किम्बल शैंक की वजह से। Oh, it's very pleasant when you have found him little den, found your little den. अब ये जो पैराग्राफ है इसमें आप देखेंगे कि इस नॉर्दर्न मेल में जिसकी कहानी है, ये नाइट मेल जिस जिस ट्रेन की कहानी है, ये जो वर्जन है इसका, उसमें जो कंपार्टमेंट होते हैं उसके अंदर जो आपको बर्थ मिलती है, बर्थ वो प्लेस होती है जहां पर आप सोते हैं आराम से, है ना। तो जो बर्थ मिली है उसको कहा गया little den. Little den, den तो वैसे शेर का होता है, जो शेर होते हैं वो डेन में रहते हैं ना, कहते हैं ना। तो लिटिल डेन किसको कहा गया? आपकी बर्थ को कहा गया है। और आपकी बर्थ में क्या क्या फैसिलिटीज हैं आपके पास रेलवे के अंदर, तो वो है with your name written on the door. तो दरवाजे में, बर्थ में जाने के लिए आपको दरवाजा है, दरवाजे पे आपका नाम लिखा मिलेगा। और and the berth is very neat with a newly folded sheet. तो आपकी बर्थ पर एक साफ सुथरी शीट लगी होगी, क्लीन शीट लगी होगी। And there is not a speck of the dust on the floor, और धूल का एक कण भी उस फ्लोर में नहीं होगा, इतनी साफ सफाई रखता है। And there is every sort of light, you can make it dark और ब्राइट। और क्या फैसिलिटी है? ये जो ये जो बर्थ है आपका, जो आपकी जिस प्लेस में आप, आप रेलवे में जा रहे हैं, उस प्लेस में, उस बर्थ में लाइट के ऑन ऑफ की फैसिलिटी, आप चाहे तो आप अंधेरा कर सकते हैं, चाहे तो लाइट जला सकते हैं। और क्या फैसिलिटी है? There is a handle that you can turn to make a breeze. आप एक हैंडल की मदद से विंडो को खोल सकते हैं ताकि ब्रीज ताजी हवा बाहर से अंदर आ सके, या बंद भी कर सकते हैं। और क्या कर सकते हैं, there is a funny little basin, और एक छोटा सा बेसिन भी है आपकी बर्थ के पास में, and you are suppose to wash your face in, जहां आप चाहे तो मुंह भी धो सकते हैं। हमारी रेलवेज में ऐसा नहीं है, है ना, हमारे बर्थ में तो नहीं है कम से कम। हाँ, वंदे भारत में अगर आप गए होंगे तो आपको लगेगा अरे ये तो बहुत सारा कुछ हमारी वंदे भारत से मिलता जुलता है कि बर्थ नीट एंड क्लीन होते हैं, क्या कहते हैं। हालांकि स्लीपिंग वाली अभी वंदे भारत नहीं आई है, पर जो भी वंदे भारत है वो नीट एंड क्लीन है। And a crank to shut the window if you sneeze, अगर आपको छींक आ रही है तो आपके पास एक क्रैंक भी है। क्रैंक एक तरह का ना कुंडा टाइप का होता है जिससे आप विंडो खोल सकते हैं, बंद कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बहुत सारी फैसिलिटीज वाला ये बर्थ है, ये प्लेस, ये ट्रेन बहुत, अ, कह सकते हैं साफ सुथरी, नीट क्लीन, ढेर सारी फैसिलिटीज के साथ है। और ये सब कुछ कौन मेक श्योर करता है कि पैसेंजर्स को मिले, वो है स्किम्बल शैंक। होल सोल इंचार्ज है, टेक केयरर है, सुपरवाइजर है, कंट्रोलर है इन सारी एक्टिविटीज का। Then the guard looks in politely and will ask you very brightly. तो यहां पर अब और लोग जो रेल में काम कर रहे हैं, देखिए उनमें गार्ड है। Do you like your morning tea, weak और स्ट्रॉन्ग? तो गार्ड भी पूछता है स्किम्बल शैंक से कि आपको चाय कैसी चाहिए। मैंने कहा था इस, इस पूरी पोम का जो स्पीकर है वो one of the passengers of the train है, ठीक है ना। तो वो पूछ, वो, वो जो गार्ड है वो पूछता है स्किम्बल शैंक से कि आपको चाय कैसी चाहिए, वीक या strong. But Skimbles just behind him and was ready to remind him, for Skimble won't let anything go wrong. तो स्किम्बल्स इतना केयरिंग है, इतना बिग ब्रदर टाइप है कि जब वो है वहां पर तो वो सबका ध्यान रखता है, किसी को क्या चाहिए, क्या उसकी पसंद है, ना पसंद है, ये सब कुछ का टेक केयर करता है खुद स्किम्बल शैंक्स। वो देखता है कि क्वालिटी मेंटेन होनी चाहिए, service is the aim that he wants to deliver, best service होनी चाहिए। अपने पैसेंजर्स के साथ तो वो इंटरेक्ट करता है, उसके स्टाफ इंटरेक्ट करते हैं तो वो उन सब पे नजर रखता है। जब पैसेंजर से लोग बात कर रहे होते हैं रेलवे के स्टाफ, तो उन सब पर उसकी नजर होती है। तो ओवरसीइंग की एबिलिटी है, लोगों को बेटर सर्विस देने की उसकी एबिलिटी है। And when you creep into your cozy berth and pull up the counterpane, counterpane एक तरह की रजाई होती है, क्विल्ट बोलते हैं ना, क्विल्ट, बेड स्प्रेड है ना, उसे कहते हैं रजाई। तो जब आप क्या करेंगे, अपनी बर्थ में होंगे, जहां पे आप कोजी सी बर्थ में होंगे, एकदम सॉफ्ट कंफर्टेबल सी बर्थ होगी, और अपनी रजाई अपने ऊपर ओढ़ लेंगे, you ought to reflect that it's very nice. इसका मतलब है इस रेल में जर्नी करने का मजा ही कुछ और होगा, क्योंकि यहां सारी चीज व्यवस्थित है, सारी चीज स्मूथली एंड वेल प्लान्ड है।
और सारे लोग किसके कंट्रोल में है? एक व्यक्ति के कंट्रोल में है, वो है Skimbleshanks. To know what you won't be bothered by mice. और स्किम्बल शैंक्स ये भी केयर करता है कि आपको माइस परेशान ना कर सके। आपके बर्थ में इतनी क्लीनलीनेस है, नीटनेस है, और माइस आप तो जानते ही हैं, माइस परेशान ना कर सके। You can leave all that to railway cat, the cat to the railway train. तो ये कैट कौन है? स्किम्बल शैंक है, जो आपको माइस की प्रॉब्लम, आई बिल्ली है तो चूहे की समस्या तो दूर कर ही देगी। चलो, मैंने कहा था ना सुपर ह्यूमन कहते क्वालिटीज है इस स्किम्बल शैंक के पास। और क्या खास बात है? In the watches of the night he is always fresh and bright. तो जब रात हो चुकी होती है ये जाग रहा होता है। Skimbleshanks is alert, is vigilant and is on the patrol. आप सो रहे होते हैं पर ये जाग रहा होता है Skimbleshank. Every now and then he has a cup of tea. और जागने के लिए क्या करता रहता है? चाय पीता रहता है। इसे चाय पसंद है तो चाय के साथ क्या लेता है? And with perhaps a drop of scotch while he is keeping on the watch. तो अलर्ट रहने के लिए, हालांकि मैंने कहा यह भी एक तरह का अम्यूजिंग पन है कि वो स्कॉच का एक ड्रॉप, स्कॉच एक तरह की विस्की होती है, बहुत महंगी शराब होती है स्कॉच, उसका एक ड्रॉप डाल देता है अपने चाय में और अपने टी के कप में, और हर थोड़ी थोड़ी देर में वो चाय पीता रहता है और जगा रहता है। और फिर मैंने कहा ना पेट्रोलिंग करता रहता है, हर समय उसकी हर चीज पे निगाह है, हर चीज पे उसकी नजरें पड़ी हुई हैं। Only stopping here and there to catch a fly. और अगर वो रुकता है पेट्रोलिंग के दौरान तो सिर्फ किसको पकड़ने के लिए? फ्ली को पकड़ने के लिए। ये फ्ली क्या होता है? एक तरह का, एक तरह का इंसेक्ट होता है जो लोगों का खून चूसता है, तो ये फ्ली को बस पकड़ता है। ये भी मैंने कहा एक तरह का आ, कह सकते हैं रेलवे में न्यूसेंस हो सकता है, पर वो मेक श्योर करता है कि कोई भी न्यूसेंस, कोई भी परेशानी रेलवे में पैसेंजर्स को ना हो। क्वालिटी ऑफ सर्विस पे बहुत ध्यान देता है, नीटनेस पे बहुत ध्यान देता है। और देखिए, you are fast asleep at the Crewe, ये प्लेस का नाम है, and so you never knew. तो एक स्टेशन आया और आप सोए हुए थे, जैसे आपको और मेरे साथ भी होता है, जब तक हमारा स्टेशन नहीं आता हम अपने अपने बर्थ पे सोए रहते हैं आराम से। पर क्या रेलवे के और जो इंचार्ज हैं, ऑफिसर्स हैं, वो सो रहे होते हैं? क्या ये स्किम्बल शैंक सो रहा है? जी नहीं। तो वो स्क्रू पे जगा रहता है। And that he was walking up and down at the station. और स्टेशन पे उतर करके यहाँ स्टेशन पे भी वो क्या करता रहता है? वॉकिंग अप एंड डाउन करता रहता है। ट्रेन के अंदर तो करता ही है स्किम्बल शैंक, स्क्रू नाम के स्टेशन पे भी रुकता है जहां पे ट्रेन रुकी है। You are sleeping all the while while was he was busy at Carlisle. तो एक और स्टेशन आया, ये सारे शहर के नाम है, स्टेशंस के नाम है, इंग्लैंड में, क्योंकि ये कहा ये सारी पोएम जो पोम जो है वो इंग्लैंड की है। तो कार्लिस्ले में भी रुकता है वो, और वहां पर भी क्या करता है, he greets the station master with elation. वहां स्टेशन मास्टर को कैसे हो, समझ गया ना, इलेशन मतलब होता है बहुत खुशी में किसी का स्वागत करना, वेलकम करना, with with joy, with with lot of joy. वहां पे स्टेशन मास्टर को वो जॉय से ग्रीट करता है। और दो प्लेस हो गई, तीसरी place when you saw him at Dumfries, ये भी एक शहर का नाम है, where he speaks to the police. Dumfries में उसे कौन मिलते हैं? पुलिस। देखो ऐसा लग रहा है कि जैसे एक रेलवे का अधिकारी है जो अलग अलग स्टेशन पे उतरता है और लोगों से बात करता है, ऑफिशियल से बात करता है, कहीं स्टेशन मास्टर से बात कर रहा है, कहीं पुलिस वालों से बात कर रहा है। डमफ्राइज में वो पुलिस वालों से बात कर रहा है। And if there is anything they ought to know about, तो वो पुलिस वालों से बात करता है कि क्या कुछ जानकारी उन्हें चाहिए क्या, मतलब पुलिस वालों को भी अगर कोई जानकारी चाहिए तो किससे मांगते हैं? स्किम्बल शैंक से, क्योंकि वही इस पूरी ट्रेन का होल सोल इंचार्ज है। When you get to the Gallowgate, ये भी एक शहर का नाम है, चौथा शहर हो गया, फोर्थ सिटी हो गया। There you do not have to wait for Skimbleshanks will help you to get out. और अगर आप गैलो गेट पे उतरना चाहते हैं, बहुत सारा रश है एंट्री करने के लिए या उतरने के लिए लोगों के लिए, तो ये मेक श्योर करता है कि आपको बहुत सेफली और स्मूथली उतार दे, आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। हाँ, ट्रेन से उतरने के लिए धक्का मुक्की नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि स्किम्बल शैंक आपको ट्रेन से स्मूथली उतार देगा, आपको परेशान हुए बिना। He will give you a wave of his long brown tail. देखा यहां पर देखिए, इंसान होता तो क्या पूंछ होती क्या उसके पास? तो मैंने कहा ना कहीं आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कहीं ये इंसान की बात कर रहा है कि कहीं ये बिल्ली की बात कर रहा है, देख रहे हैं ना। तो यहां पर ये जो स्किम्बल शैंक है वो अपनी पूंछ हिलाता है, ब्राउन रंग की उसकी पूंछ है, वो हिलाता है किसको? जब आप ट्रेन से उतर जाते हैं। और क्या बोलता है, ध्यान से सुनिएगा, which says I will see you again. और ऐसा लगता है कि वो क्या करता है, लोगों को अपनी, हम लोग तो हाय या बाय करते हैं ना लोगों को, ये अपनी पूंछ दिखाता है और लोगों को कहता है कि फिर मिलेंगे। You will meet him without fail on the midnight mail. और अगर सच में आप दोबारा कभी मिडनाइट मेल में जाएंगे तो आपको जरूर कौन मिलने वाला है? The cat of the railway train, that is Skimbleshanks. So this brings to the end of the entire poem, entire poem, and I am very sure कि ये पोएम आपको समझ में आ गई होगी एकदम सिंपल लैंग्वेज में। और आप चाहते हैं कि ये नोट्स आपको दे दिया जाए, हाँ, इस नोट्स के साथ इस वर्ड मीनिंग्स, इसका समरी, क्या चाहते हैं आपको ये वर्ड मीनिंग्स, इसकी समरी सब दे दी जाए? अगर आप चाहते हैं तो आपको करना एक काम, हमारा टेलीग्राम चैनल है आपके लिए राइजिंग स्टार के लिए बनाया गया है, उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ हाँ, सब्सक्राइब कर लीजिए मतलब उस पर क्लिक कर लीजिए और आपको ये नोट्स वहां से मिल जाएंगे। चलिए, आपकी पसंद के लेसन वीडियोस हम सारे सब्जेक्ट्स के अपलोड कर रहे हैं। बस आपको करना क्या है, उस चैप्टर का नाम लिखना है और आगे लिख देना है बाय sir tarun rupani और गूगल कर लेना है, आपके गूगल सर आपको मिल जाएंगे। तो मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में। Bye, take care, God bless you.